ओगे दी, इस session के अंदर हम cover करने जा रहे हैं कि हम MS Excel के अंदर drop down list के से बनाते हैं तो drop down list को बनाने का एक simple सा तरीक है, अभी आप देख रहे हैं कि हमने एक बनाई वी है कि जितने भी number of item आप को किसी list के अंदर show करने हैं, तो आप यहाँ से show कर सकते हैं अभी मैं इसको clear कर देता हूं, तो clear के लिए home के अंदर clear all करने इसको, उसके बाद यहाँ पे अगर आपको कोई drop down list रखनी है, तो आप रख दीजिए, क्या करेंगे देखें, सबसे पहले आपको जिस cell के अंदर list दिखानी है, उस cell को select करें, उसको select करने के बाद आपने क्या करना है, data tape के अंदर जाना, का जरह है, data tape के अंदर, यहाँ पे आके आपको एक option मिलता है, data validation, इस पे click करेंगे, यहाँ click करने के बाद आपको यहाँ पे click करने, तो चीक है, उसके बाद आपने यहाँ पे देखें, क्या आप शोर है, any value, अब आपको any value पे click नहीं करना, list पे click करने के बाद आप से पूछ रहा है source, कि actual में यह list जिससे आप बनाना चाहते है, वो तक्रीमन item है का, तो आपने इस source को यहाँ पे click करना है, और सिर्फ और सिर्फ item वो आपको select करके देने, उसकी values नहीं, क्योंकि मैं यह item दिखाना चाहता हूँ, किसमें, उस list के अं आप जैसी होके करेंगे, तो इस list के अंदर तक्रीमन वो item include हो चुके है, और से clear हो गया, तो ऐसे हम MS Excel के अंदर एक drop down list बनाते हैं, या number of item या जिस तरह की भी चीजे in the form of list बनाना चाहते हैं, तो आप इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है जी?